प्रधानमंत्री Narendra Modi के इसी भाषण को लेकर भारत के पूर्व प्रधानमंत्री manmohan singh ने पीएम मोदी के खिलाफ राष्ट्रपति Ramnath Kovind को चिट्ठी लिखी है और मोदी पर कांग्रेस को धमकाने का आरोप लगाया है। पीएम मोदी ने कांग्रेस को लेकर और क्या कहा, इसे सुनाने से पहले हम आपको बताते हैं कि आखिर राष्ट्रपति को लिखे पत्र में manmohan singh ने क्या कहा। राष्ट्रपति Ramnath Kovind से पूर्व प्रधानमंत्री ने आग्रह किया है कि वह मोदी को इस बात के लिए आगाह कर दें कि वह अपने भाषण में धमकाने वाली भाषा का इस्तेमाल न करें। पीएम मोदी का यह व्यवहार पीएम पद की मर्यादा के बिल्कुल खिलाफ है। पीएम जिस भाषा का इस्तेमाल करते हैं वैसा आज तक किसी प्रधानमंत्री ने नहीं किया। प्रधानमंत्री का इतना नीचे गिरना पूरे देश के लिए अच्छा नहीं है। अब आपको सुनाते हैं कि आखिर पीएम Narendra Modi ने हुबली में दिए अपने भाषण में क्या कहा था।
और आज मैं जरा कांग्रेस के नेताओं से पूछना चाहता हूं, येदियुरप्पा के ऊपर अदालत को उन्होंने सामना कर चुके हैं, अनर्गल आधारहीन झूठे आरोप लगाने से बाज नहीं आते आप। और जरा दुनिया को पूछने वाले मैं कांग्रेस के नेताओं को आज हुबली के मैदान से खुला सवाल पूछना चाहता हूं। मैं मर्यादाएं तोड़ना नहीं चाहता था, लेकिन जब आप सार्वजनिक सीमाएं मर्यादाएं तोड़ रहे हो, बताइए पूरी कांग्रेस में दम हो तो जवाब दें। और मेरे हुबली के भाइयों बहनों, ये सवाल आप भी कांग्रेस के नेता बताएं कि कांग्रेस की नेता मां और कांग्रेस के नेता उनका बेटा, क्या वे कोर्ट में जमानत पर छूटे हुए हैं? जरा बताइए, ये आप पर एफ I R क्यों हुई? मां बेटे पर क्या आरोप लगा? कोर्ट में से आपको जमानत क्यों लेनी पड़ी? मेरे कर्नाटक के भाइयों बहनों, आपको पता होना चाहिए, ये कांग्रेस के नेता मां और बेटे के ऊपर पांच हजार करोड़ रुपयों के घोटाले का आरोप है और इसलिए जमानत पे निकले हुए हैं। अरे जिस पार्टी के मुखिया जमानत पर चल रहे हैं वो हमें सवाल पूछ रहे हैं।
कांग्रेस के नेता कान खोल करके सुन लीजिए, अगर सीमाओं को पार करोगे तो ये मोदी है, लेने के देने पड़ जाएंगे।
पीएम मोदी के इसी स्पीच के बाद पूर्व पीएम ने राष्ट्रपति से शिकायत की है। कांग्रेस प्रवक्ता रणदीप सिंह सुरजेवाला ने यह पत्र ट्वीट भी किया है। हालांकि पूर्व प्रधानमंत्री के इस पत्र पर बीजेपी की ओर से फिलहाल कोई प्रतिक्रिया नहीं आई है।